नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज एक ऐसी कहानी के बारे में बात करूंगा जिसको सुनकर आपके भी मन में एक अलग ही उत्साह और एक उमंग जाग उठेगी। तो बने रहिए दोस्तों इस कहानी के साथ में इस वीडियो में। एक बार एक गिद्धों का झुंड एक विशालकाय समुद्र के ऊपर एक बसे हुए छोटे से टापू में आकर रुके। उस टापू के चारों तरफ मरी हुई मछलियाँ और अन्य जीव जंतु बड़े ही आसानी से मिल जाते थे। इसे देखते हुए गिद्ध बहुत ही खुश थे और उसे बड़े ही उत्साह के साथ में जीवन व्यतीत कर रहे थे। इनको देखते हुए एक बूढ़ा गिद्ध उसमें से बोलने लगा और समझाने लगा सभी को कि इस टापू में रह करके हम लोग रहना तो सही है, लेकिन हम लोग शिकार करना भी भूल गए हैं और उड़ना भी भूल गए हैं। तो कहीं न कहीं हम लोगों के लिए यह बहुत ही बड़ा खतरनाक है। बूढ़ा गिद्ध की इन बातों को सुन करके जवान गिद्ध उनकी मजाक उड़ाने लगे, हंसी उड़ाने लगे और बोलने लगे कि आपको इस भरी हुई गुलशन में सिर्फ आपको कीचड़ ही पसंद है, आपको गंदगी ही पसंद है। इन बातों को सुन करके बूढ़ा गिद्ध चुपचाप वहाँ से चला गया। कुछ दिन बीते, कुछ समय बीती और उसके बाद में बूढ़ा गिद्ध को ख्याल आया कि क्यों ना मैं उन परिजनों को मिल कर आता हूँ, उनकी हाल चाल लेकर आता हूँ। दोस्तों, उसने वापस ही उस टापू की तरफ रुख किया और उस टापू में गया। उस टापू में जाते ही उसने एक भयंकर नज़ारा देखा कि कुछ गिद्धों के पंख टूटे हुए थे, कुछ के पैर टूटे हुए थे और कुछ गिद्ध तड़प रहे थे। एक तड़पते हुए गिद्ध के पास में जाकर बूढ़ा गिद्ध उनके हालचाल पूछने लगा कि यह दशा कैसे हुई, आप लोगों को इस मंजर कैसे हुआ, ये मंजर कैसे हुआ, आप सबकी ये दशा कैसे हुई। तड़पते हुए गिद्ध ने बड़े ही भयंकर बात बताई। आपके जाने के बाद में यहाँ पे कुछ शिकारियाँ आई और शिकारियों ने यहाँ पे चीतों का झुंड छोड़ दिया, जिसे हम लोग न तो उड़ पा रहे थे और न ही भाग पा रहे थे, जिससे उसने हम लोग को नोच नोच के ये हालत कर दिया है। हमें बहुत बड़े दुख है कि हमने आपकी बात को नहीं माना और आज ये दशा हो गई है। साथियों, कई बार हम ऐसे जगह में फंस जाते हैं जहाँ पे हमें लगता है कि जीवन का सारा आनंद यही है और इस गुमान के साथ में हम अपनी ताकत को भूल जाते हैं और हमारी कमजोरियाँ एक दिन हमारे एक विनाश की तरफ ले जाती है। दोस्तों, ठीक इसी प्रकार अगर हमें सर्व सुविधा युक्त हर चीज़ मिलता रहता है तो हमारा दिमाग भी कहीं ना कहीं एक कमज़ोर हो जाती है और बड़े से बड़े समस्या को नहीं हम झेल पाते हैं और छोटी सी भी समस्या हमारे लिए बहुत बड़ी बन जाती है। तो दोस्तों, मेहनत करते रहिए और छोटी बड़ी बाधाओं को झेलते रहिए, तभी हमारे जो दिमाग है वो निरंतर ही प्रयास और सुखद जीवन की तरफ निरंतर ही मुड़ते जाएगी।